हिंदी साहित्य की लोकप्रिय कहानियों के चैनल में आपका स्वागत है। Aaj Suniye हिंदी की प्रतिष्ठित लेखिका कल्पना मनोरमा जी की कहानी एक नई शुरुआत। तो शुरू करें कहानी एक नई शुरुआत। वे मार्च के खुशनुमा दिन थे। गुनगुनी बताश में तितलियां अटखेलियां कर रही थीं। सुनहरे दिनों की आमद ललिता के घर काम का सैलाब ले आई थी। ऊनी कपड़ों की पोटलियों में नैप्थलीन की गोलियां डालकर संदूक में सुरक्षित कर दी गई थीं। गर्मी के कपड़े दुरुस्त किए जा रहे थे। पुरानी साड़ियों से डोरमैट बनाए जा रहे थे। नए साड़ियों में फॉल टाँकी जा रही थी, ब्लाउज सिले जा रहे थे। बची कतरन से हथपंखों में फुंदने लगाए जा रहे थे। बिजली चली जाने पर इन्हीं पंखों का उपयोग वो करती थी। भले ही वो नौकरी पेशा स्त्री नहीं थी, पर उसके पास तरह तरह के कामों की कोई कमी नहीं थी। वो कभी स्वेटर बुनती, क्रोशिया चलाती, कपड़े सिलती तो कभी अचार बनाती। पति के ऑफिस की पार्टियों में जाना और किसी के पास बैठकर खाली समय बिताने को वो पाप समझती थी। वहीं उसका पति उसे अंतर्मुखी, घुन्नू, घरघुस्सू, अकुशल एवं अव्यवहारिक स्त्री कहता हुआ थकता ही नहीं था, जिसका ललिता को कोई मलाल नहीं था। किसी को कुछ भी मान लेने में दोष उसी दृष्टि का माना जाएगा जो कुछ भी मानने में अपना सारा देय लगा बैठती है, मेरा नहीं। चिढ़ आने पर पति को सुना देती, पर काम में चुस्त रहती थी वो। इस सर्दी उसने बड़ी बेटी गुड्डो के लिए स्कीवी, बिन्नों की टोपी और बेटे रजत के लिए जो बिन्नों से बड़ा था, हाफ स्वेटर बनाया था। क्रोशिया के साथ रंगीन धागे की लच्छियाँ निकल आई थीं। पूजा घर के लिए बंधनवार बुनना शुरू ही की थी। एक दिन ऑफिस से लौटते हुए पति ने अपने ट्रांसफ़र आने की बात उसे बताई, जिसे सुनकर उसका स्थानांतरण से जुड़ा दर्द ताज़ा हो गया। कहाँ पटका है आपकी रेलवे ने? ललिता गाल फुलाते हुए बोली। सहारनपुर। वैसे लोग अच्छी जगह बता रहे हैं, चीज़ें भी वहाँ अच्छी मिलती हैं, प्रलोभन देता हुआ सा पति बोला। कुछ प्राप्ति से पहले जमे जमाए सामान को उखाड़ने में जो तन मन खर्च होता है, उसकी भरपाई कोई चीज़ नहीं कर सकती। ललिता बोझिले स्वर में बोलकर उठ गई। अरे पगली, अब तक तो तुझे अभ्यस्त हो जाना चाहिए। पति के होंठों तक शब्द आए तो, पर उसकी लाजिम दलील पर वो कुछ कह न सका। ट्रांसफ़र की सौगात में सिर्फ सामान ही बांधना नहीं पड़ता, शहर बदलना, घर बदलना, साग सब्जी वाले, दूध वाले बदलना, न्यूज़पेपर वाले के साथ काम वाली बाइयाँ बदलना, पड़ोसी बदलना, मित्र बदलना और सबसे ज़्यादा अपने मन के माहौल को नई जगह के अनुरूप बदल कर ढालना। ललिता को कभी अच्छा लगा ही नहीं था। उसके बाद भी सरकारी नौकरी के अपने मिजाज थे, सो एक रोज़ ललिता को इलाहाबाद छोड़कर सहारनपुर आना ही पड़ा।
पैकिंग शॉपिंग में दो महीने की कड़ी मशक्क़त के बाद ललिता बच्चों के साथ अपनी चूड़ियों को और शो पीस के साथ किसी विदेशी क्रॉकरी को भी एहतियात से रख लाई थी। सहारनपुर के रेलवे गेस्ट हाउस में वो आ तो गई थी, लेकिन उसका अपना मन इलाहाबाद में छोड़ आई थी। कारण वही था, वो मन से किसी से बात नहीं कर रही थी, बच्चों से भी नहीं। हफ्ते भर गेस्ट हाउस में रुकने के बाद रेलवे कॉलोनी के एक सरकारी बंगले में उसे पहुंचा दिया गया, जिसे बूढ़ी स्त्री की तरह रंग रोगन चढ़ाकर सजाया गया था। परिवार को अपने हाल पर छोड़कर पति निश्चिंत हो नए ऑफिस की भागदौड़ में ऐसा जुटा कि घर, परिवार और उससे जुड़ी व्यवस्थाओं को सिरे से भूल गया। वहीं सुकून वाली ज़िंदगी छोड़ सीलन युक्त वातावरण को स्वीकारते ललिता लगातार जमने का प्रयास कर रही थी, लेकिन समझ नहीं पा रही थी कि घर को कहाँ से घर बनाना शुरू करे। बहुत सोचने के बाद ऑफिस की तरफ से मिले टेम्प्रोरी सहायकों के सहयोग से सामान अनफोल्ड करने लगी। सारा दिन सरकारी भवन को सजाने संवारने में लग जाता और शाम घनी व व्यस्त थकान के बीच इलाहाबाद स्मृतियों में झांकने लगता तो जहाँ की तहाँ यादों में खो जाती और मन भारी कर बैठती। ऑफिस से लौटते पति को घर का माहौल पिछले कई हफ्तों से लगातार अबोला और गमगीन मिलने के बावजूद उसने ललिता से कुछ भी न पूछने की कसम खाई थी। उसे लग रहा था बिच्छू की डंक से जितनी दूरी बनाकर रखी जाए उतना ही अच्छा। ललिता से कुछ पूछने का मतलब था खुद का आड़े हाथ लिया जाना, इसलिए वो किसी भी प्रकार का जोखिम उठाना ठीक नहीं समझ रहा था। जहाँ पति ने सहारनपुर आते ही सरकारी आवास को अपना घर मान लिया था, वहीं ललिता ने उस जर्जर बंगले को घर के रूप में तब स्वीकारा जब उसके बच्चों का एडमिशन एक अच्छे स्कूल में हो गया। उसके बाद कभी-कभी पति को ड्यूटी भेजते समय उसके चेहरे पर मुस्कान खिलने लगी थी। जब से ललिता सहारनपुर आई थी, पहली बार रूपमती मतलब उसकी सहायिका एक दिन की छुट्टी पर गई थी। ललिता को उसके कई काम निपटाने पड़े थे। जब वॉशिंग मशीन से कपड़े निकाल कर वो बालकनी में सुखाने गई तो बालकनी में झुक आए शहतूत से झड़ती धूप के चित्रों को देखकर उसे बहुत अच्छा लगा था। बहुत देर तक वो बगीचे की रंगत भाव विभोर होकर देखती रही थी। निश्चित ही कभी इस घर में रहने वाला शहतूत प्रेमी रहा होगा, तभी तो इतने सारे शहतूत के पेड़ लगाकर चला गया है। पेड़ लगाता कोई और है, फल कोई और खाता है। क्या लगाने वाले की निज की बातें ये पेड़ नहीं जानते होंगे? कितना भी कोई अपना समेटा समेट कर ले जाता होगा, लेकिन उसकी यादों का कुछ अंश इनके पास ज़रूर छूट जाता होगा। ललिता अपने भावलोक में डूबी थी। हवा के सहयोग से शहतूत की एक फुनगी ने उसके कान में गुदगुदी की तो छन्ने से उसकी तंद्रा भंग हो गई।
सहारनपुर इतना भी बुरा नहीं है, कहते हुए उसने कपड़े फैला दिए। उसे वहाँ की आबो हवा अब अच्छी लगने लगी थी। बरसात का मौसम चल रहा था। बादल जब पानी नहीं बरसाते तब महिलाएं शाम को सैर सपाटा के लिए निकलती, मगर ललिता किताब लेकर बालकनी में आकर बैठ जाती। एक कोने में शहतूत झूमता रहता, दूसरे में आराम कुर्सी में बैठकर ललिता कबीर और मीरा को बाँचती रहती। सची तो कहा है किसी ने कि वृक्ष मनुष्य के नज़दीकी रिश्तेदार होते हैं। कैसे नेह से ऑक्सीजन हम तक पहुंचाते हैं। जिस प्रकार प्रकृति हमारे बाहरी शरीर की संरचना को पोषित करती है, उसी प्रकार मन के प्रभामंडल को भी संचालित करती है। हम छोटी छोटी चीज़ों से प्रभावित होते भी हैं और करते भी हैं। साथ रहने वाला साथी अपने अस्तित्व से दूसरे को प्रभावित ना करे तो वो अलग कहाँ से हुआ। ललिता ने पेड़ की ओर देखा। धीरे धीरे ललिता का घर से ज़्यादा बगीचे में ध्यान ज़्यादा जाने लगा था। समय अपनी लय में चल रहा था। सहारनपुर के पाँच वर्ष पता ही नहीं चले और पुनः ट्रांसफ़र का वक्त आ पहुँचा। इस बार पति का ट्रांसफ़र किसी कस्बे के छोटे से रेलवे स्टेशन पर हुआ था, जहाँ पर बच्चों की पढ़ाई की व्यवस्था नहीं की जा सकती थी। बहुत पूछताछ के बाद अंततोगत्वा सहारनपुर के उसी सरकारी आवास में ललिता को बच्चों के साथ रुकने पर विचार करना पड़ा। पति अपना सूटकेस लेकर नई जगह चला गया। घर में सन्नाटा पसर गया। कुछ दिन ललिता को घर बाहर संभालने में खासी दिक्कत का सामना करना पड़ा। फिर वो भी बच्चों के साथ एक नए रूटीन में व्यस्त हो गई। जब कोई निर्णय लेने की बात होती या बच्चों की पढ़ाई लिखाई के लिए पूछना होता तो वो पति से फ़ोन पर पूछ लेती। लेकिन जब रजत पापा की याद कर रोने लगता तो पहले गुड्डो आंखें भरकर बैठ जाती, फिर ललिता की आंखों से भी पानी बरस पड़ता, जिसे वो छिपाकर पोंछ लेती। इस तरह उसके जीवन के खेल अनवरत जारी थे। सब कैसा चल रहा है? एक दिन पति ने फ़ोन पर पूछा। सब ठीक चल रहा है, सिवाय बगीचे की कटाई छटाई का काम अब नियम से न होने के कारण बेतरतीबी से पेड़ बढ़ रहे हैं। सिर्फ एक बरसात पीकर बगीचे के पेड़ पौधे इतने घने हो गए हैं कि उन पर अब पंछियों के साथ साथ चमगादड़ों का भी बसेरा हो गया है। शहतूत की डालियाँ कमरे में घुसने को हो गई हैं। शहतूत के पके फलों से बालकनी में खून जैसे धब्बे पड़े रहते हैं। मुझे इलाहाबाद छोड़ दो, वही अच्छा रहेगा, ललिता बोली। अच्छा ठीक है ठीक है, परेशान मत हो, इस बार छुट्टी आऊँगा तो उसे जड़ से ही कटवा दूंगा, पति ने उसे शांत करते हुए कहा। हाँ ठीक रहेगा। बालकनी वाले शहतूत पर शाम को उल्टे लटके चमगादड़ों को देखकर बच्चे क्या, मैं भी डर जाती हूँ। ये सब तो चलो फिर भी ठीक है, लेकिन अब तो हल्के रंग वाले कपड़ों में शहतूत के जिद्दी धब्बे भी लगने लगे हैं। कुछ रूपमती की लापरवाही और कुछ शहतूत की बड़ी टहनियों में फंसकर मुलायम फैब्रिक के कई कपड़े फट चुके हैं। ललिता ने शिकायत करते हुए फ़ोन रख दिया।
एक दिन ललिता को बच्चों को लेकर स्थानीय पिकनिक पर जाना था। उसने गुलाबी सिल्क का दुपट्टा धोकर बालकनी में फैला दिया। खेल खेल में रजत ने उसे खींचा तो शहतूत की डाली में उलझ कर वो फट गया। गुड्डो ने जब देखा तो डर गई। उसने कपड़ों के बीच में उसे छिपा दिया। जिस दिन पिकनिक जाना था, ललिता ने बिटिया से वही दुपट्टा लाने को कहा। बहुत देर तक वो बहाने बनाती रही, लेकिन ललिता जब डांटने लगी तो उसने दुपट्टा उसके हाथ में पकड़ा दिया। दुपट्टे को जैसे ही उसने कंधे पर डाला, उसके होश उड़ गए। दुपट्टे में बहुत बड़ा चीरा लग चुका था। उलट पुलट कर कई बार उसने देखा, कहीं से भी उसे ओढ़ा नहीं जा सकता था, क्योंकि दुपट्टा ललिता की माँ की अंतिम निशानी था, इसलिए उसके लिए वो बहुत कीमती था। ललिता की आंखें छलक पड़ीं। सिर पकड़कर वो वहीं बैठ गई। सजे धजे बच्चे माँ के सामान्य होने की प्रतीक्षा करते रहे। ललिता ने पिकनिक पर जाना कैंसिल कर दिया। उस घटना के बाद ललिता और शहतूत में जो ठनी सो ठनी। अब तो वो आते जाते उसको खूब बुरा भला सुनाने लगी थी। चलते फिरते कभी उसके पत्ते नोचती तो कभी डालियाँ तोड़ देती। अब तो तुझे कटवा कर ही मुझे खुशी मिलेगी। बहुत लहराने लगा है ना? क्यों? सुन रहा है ना? अपनी मस्ती में तू मेरे कपड़ों का सत्यानाश करेगा। मेरी सफ़ेद गुलाबी पीली चादरों को तूने धब्बों से भर दिया है। होगा तू बगीचे का बादशाह, मैं तुझे कटवा कर ही मानूंगी। ललिता ने एक दिन उसे अनाप शनाप कोसा था। धीरे धीरे मौसम ने करवट बदली। बरसात से सर्दी और उसके बाद पतझड़ ने अपना खेल रचाया तो कॉलोनी के सारे वृक्ष सूने हो गए। ललिता को परेशान करने वाला शहतूत भी बदसूरत होता चला गया। उसे देख ललिता को अलग प्रकार की खुशी का अनुभव हो रहा था। पत्ते झड़ जाने के कारण बालकनी में काफ़ी जगह निकल आई थी। उसके मन की पीड़ा थोड़ी कम हो गई थी। एक दिन पतझड़ की नीरव संध्या में शहतूत की कंकाल काया को बहुत देर तक देखती रही। पत्रहीन पेड़ की सूखी टहनियों को उसने हाथ से तोड़कर फेंक दिया और कुछ को चाकू की मदद से प्रत्येक दिन काट कर फेंकने लगी। इस तरह बालकनी की तरफ से लगभग चौथाई पेड़ को उसने काट डाला। पेड़ स्तब्ध होकर उसे देख रहा था, लेकिन उसके कार्यों पर दुख नहीं मना रहा था। माएँ अपने बच्चों के बाल कटवा कर उन्हें सुंदर बना देती हैं। ललिता भी मुझे सुंदर बना रही है, पेड़ सोच रहा था। पतझड़ बूढ़ा हो चला था। पेड़ों पर बसंती रंगत लौटने लगी थी, लेकिन शहतूत के प्रति ललिता के मन का गुस्सा यथावत था। एक शाम बच्चों के साथ वो बालकनी में बैठी थी। पछुआ हवाओं में पछुआ हवाओं में पत्र विहीन पेड़ झूम रहे थे। मैं तो कहती हूँ, अब इस शहतूत पर कभी एक पत्ता भी नहीं उगे। इसने मेरी माँ का दिया दुपट्टा कैसे तो फाड़ा है। ये भी अपनी खुशी में कभी खुश ना रहे। मेरा जीना इसी ने दूभर किया है। एक तो सारी जिम्मेदारी अकेले ढो और सारी दुनिया मुझे ही दुखी करने पर तुली रहती है। ललिता ने अपने जीवन का क्षोभ मूक पेड़ पर उड़ेल दिया।
पेड़ जब इस तरह की बातें सुनता तो सन्नाटे में डूब जाता, आसमान की ओर ताकता, लाख बातें सोचता, पर अपनी गलती पकड़ नहीं पा रहा था कि ललिता उससे नाराज़ क्यों है। भला बुरा सुनते हुए जब पेड़ परेशान हो जाता तो अपने कानों पर हाथ रख लेता। ललिता की बड़ी बड़ी आग उगलती आंखें देखकर वो अपनी आंखें मीच लेता। फिर भी ललिता की तीखी आवाज़ें उसे सुनाई पड़ती रहती। धीरे धीरे पेड़ अनमयस्क रहने लगा था। रात में सोता हुआ पेड़ अचानक चौंक पड़ता तो पंछी बोल उठते। पेड़ की इस हरकत पर घोंसले में बैठा दुधमुहा पंछी भी कांप जाते। हवा चौकन्नी हो जाती। कोई भी देखकर समझ सकता था कि ललिता की बातों का पेड़ के मन पर बहुत बुरा असर पड़ रहा था। जो बातें चुभने वाली होती हैं, वे कानों से होते हुए दिल को घायल कर जाती हैं। पेड़ जब ज़्यादा दुखी होता तब सोचता रहता। हवा चलती तो उसकी नंगी डालियाँ आपस में खड़बड़ा कर बज उठती। वहीं बगीचे में हर ओर पेड़ों की डालियों पर कोमल पत्तियाँ छिटक उठी थीं। छोटे बड़े पेड़ पौधों की हरे हरे पत्तों और फूलों से गोद भराई होने लगी थी। फूलों से लदी डालियाँ झुक गई थीं। वृक्षों की सुकुमारता सबका मन मोह रही थी। केवल ललिता को दुख देने वाला जैसे का तैसा उजाड़ खड़ा था। पेड़ पर ललिता की गालियों का बुरा असर हुआ था या मासिक धर्म में छूने के टोटके का, अलग से वो विचार नहीं पा रही थी। चलो, सांप भी मर गया और अपनी लाठी टूटने से भी बच गई, ललिता ने हंसते हुए बोला। एक से डेढ़ महीनों के बाद एक दिन झाड़ू लगाना छोड़कर रूपमती दौड़ते हुए आकर बोली, मैडम सहतूत को देखी, हरिया गया है वो। ललिता ने जाकर देखा तो सच में पेड़ की प्रत्येक डाली पर हरे हरे बूटे यानी पत्तों के अंकुरण फूट पड़े थे। ये क्या हुआ? इसमें तो अभी भी जान बाकी है, ये कैसे बची रह गई? अब तो ये फिर से अपने मद में लहरा लहरा कर दादागिरी दिखाएगा, कपड़ों को दाग धब्बों से भरेगा, मेरा जीना हराम करेगा। सोचते हुए उसे लगा कि वो गश खाकर गिर जाएगी। उसने स्मृतियों को खंगालना शुरू किया। बहुत देर माथापच्ची करने के बाद उसे पेड़ के प्रति अजिया की कही कई बातें और टोटके याद आए। लाली, स्त्री मासिकी में तुम फलदार पौधों और तुलसी को मत छुआ करो। तुम्हारा क्या, तुम तो नहा धोकर खड़ी हो जाओगी, लेकिन पेड़ पौधे बेचारों की आत्मा सूख जाएगी, उनके फल असमय सूख कर झड़ जाएंगे। आजी की बात पर रुक कर वो सोचने लगी, मैं भी उस समय छूकर इसकी अकड़ मिटाऊंगी। क्या इस वैज्ञानिक युग में भी उन दकियानूसी बातों का कुछ अर्थ बचा होगा? क्या मालिन बाग में काम न करती होगी? क्या अपने मासिक धर्म के दौरान पेड़ पौधों को नहीं छूती होगी? फूल फल तो पेड़ पौधे भी देते हैं, क्या वे रजस्वला ना होते होंगे? मुझे नहीं लगता इसका कोई असर होगा। अच्छा चलो, ये उपाय भी करके देखती हूँ।
ललिता ने अपने मासिक धर्म के समय जैसा सोचा वैसा ही किया। उसके बाद प्रतिदिन पेड़ का मुरझाया हुआ चेहरा देखने के लिए लालायित रहने लगी। जब परिणाम निकलते उसे समझ नहीं आया तो बालकनी के दरवाजे पर ताला डालकर उस ओर किसी को भी जाने के लिए रोक दिया। रूपमती, तू भी ध्यान से सुन ले, कपड़े उस ओर नहीं सुखाएगी। कपड़े फिर कहाँ सूखी मैडम? रूपमती के मन में आया कि पूछे, लेकिन ठीक है मैडम, बोलकर मौन हो गई। लंबे समय तक कोई भी शहतूत की ओर नहीं गया। एक दिन शाम के समय रजत को पेड़ों की दुनिया पाठ पढ़ाते हुए ललिता को पेड़ की याद फिर से हो आई। वो बालकनी में आ गई। उसने देखा चारों ओर हरियाली उफान पर थी, लेकिन शहतूत पर सन्नाटा पसरा था। हरे भरे वातावरण में अब तो वो कंकाल की तरह लग रहा था। जो पत्र अंकुरण लहक में डालियों पर उगे थे, वे चिपक कर वहीं सूख चुके थे। ललिता बहुत देर तक सोचती रही, लेकिन कुछ समझ में नहीं आया तो फिर अपने बच्चों को आकर पढ़ाने लगी। अगले दिन ललिता ने उसकी डाली झुकाकर एक पत्रांकुर को छुआ तो उसकी उंगली में चुरमुरा गया। झपट कर उसने दूसरी डाल झुकाई, उस पर लगे पत्रांकुर का भी वही हाल। उसने एक डाल तोड़ी तो कुट्ट से टूट गई। लगातार कई डालियों को उसने तोड़ा, सभी टूटती चली गईं। उसके मन में अचानक भय भरने लगा। ललिता इधर उधर देखने लगी जैसे उसने कोई बहुत बड़ा गुनाह किया था। एक पेड़ की मौत का जिम्मेदार और कोई नहीं, तुम हो। उसके स्वबोध ने उसके प्रति धिक्कार भेजी। मन का दहकता क्रोध ऐसे उड़न हुआ जैसे दहकती अंगीठी पर बादल फट पड़ा हो। अरे ये क्या हुआ तुझे? तू तो बिल्कुल सूख गया। मैंने तो बस यूं ही तेरे साथ मजाक किया था। हे ईश्वर, ये क्या कर डाला तूने? तूने मेरी बातों को दिल से क्यों लगा लिया? मैंने ऐसा कतई नहीं चाहा था कि तू सच में सूख कर मर जाए। ललिता ने गिड़गिड़ाते हुए ऐसे कहा। उसे अपना कलेजा मुंह को आता हुआ महसूस हुआ। ललिता देवी, इस दुनिया में यूं ही कुछ नहीं होता। सबका कुछ ना कुछ अपना ध्येय होता है। जितनी तुम्हारी कविताओं ने मुझे बढ़ने में मदद की थी, उससे ज़्यादा तुम्हारी गालियों ने मेरे हृदय की हर एक परत को छील डाला है। सच कहूँ तो हरे भरे बने रहने की मैंने बहुत कोशिश की थी, लेकिन तुम्हारी गालियाँ सुनते सुनते मैं अपने को हरा भरा ना रख सका। देखो ना, बगीचे में मेरे परिवार के सभी पेड़ कितने खुश और स्वस्थ हैं, क्योंकि उनको तुमने जब भी देखा स्नेह से देखा, लेकिन मेरी और तुम्हारी दृष्टि अग्नि ही बरसाती रही। एक बार कुंठित होना शुरू हुआ तो होता चला गया। अब तो तुम देख ही सकती हो कि मैं मरने के अंतिम कगार पर हूँ। एक बार आंधी आने की देरी रहेगी, समूल नष्ट हो जाऊंगा। आप खुश रहें।
हवा के झकोरों से पेड़ की सूखी टहनियाँ आपस में टकराकर झंझना उठी। ललिता को लगा जैसे शहतूत ने उसके कान में अपना दुख उड़ेल दिया, जो उसकी आत्मा को कचोटने लगा था। अरे, क्या बात कहता है तू? तुझसे ज़्यादा बुरा भला मैं अपने बच्चों को सुनाती हूँ। हर समय पिटाई करने से भी नहीं हिचकती, किसी के सामने पीटने में भी सोचती नहीं हूँ। आखिर मैं उनकी माँ हूँ। लोग कहते हैं बच्चों की भावनाओं की कद्र करना चाहिए। मैं कहती हूँ ऐसा करने से बच्चे बिगड़ जाते हैं। मजाल है जो मेरे सामने हंसकर बच्चे ऊधम काटें। गुड्डो, रजत, बिन्नो बहुत प्यारे बच्चे हैं, पर उनकी भावनाओं का आदर सम्मान कर मैं उन्हें बिगाड़ना नहीं चाहती। मैं उनसे जो चाहती हूँ बच्चों को वही करना पड़ता है। आखिर तो मैं देवतुल्य उनकी माँ जो ठहरी। अपनी अतुल्य ममता आखिर उन्हीं पर तो लुटाती हूँ। मैं लाख बुरा कहूँ, मेरी बातों का कभी बुरा मानने का उन्हें अधिकार है ही नहीं। लोगों को कहते सुना है, पेड़ भी हमारे बच्चों की तरह होते हैं। तुमने मुझे माँ क्यों नहीं माना? बुरा क्यों मान गए मेरी बातों का? फीकी सी हंसी हंसते हुए ललिता ने पेड़ के प्रति हमदर्दी दिखाते हुए उसकी डाल को छुआ तो बूढ़े आदमी की तरह पेड़ थरथरा उठा। हवा दबे पांव वहां से खिसक गई। चिड़ियों ने अपना चहकना रोक दिया। तुमने बिल्कुल सही कहा। अपने किए गए कृत्यों पर कुछ भी सोचकर मन को तसल्ली देना मानवीय फितरत जो ठहरी। लेकिन मैं अच्छी तरह से जानता हूँ, किसी के द्वारा कहा गया एक भी शब्द इस ब्रह्मांड में अनसुना नहीं रहता। शब्द की अपनी सत्यता और प्रामाणिकता होती है। शब्द कभी मरते नहीं हैं। वक्त आने पर वे अपनी ठंडी गर्म तासीर जरूर ही दिखाते हैं। नहीं, मैं नहीं मानती हूँ। अपने बच्चों को तुम बहुत भला बुरा बोलती हो ना? मैं पूछता हूँ, क्या तुम्हारे बच्चों पर उसका कोई बुरा असर नहीं पड़ता? नहीं, बिल्कुल नहीं। माँ की गालियाँ भी पौष्टिक होती हैं, तुझे नहीं पता? क्या बात है, तुमने अपनी बेटी गुड्डो को कभी ध्यान से देखा है? वो बेचारी खुलकर हंसना, बोलना और मुस्कुराना भूल चुकी है। वो तुम्हारी बेटी है, फिर भी अपना मन तुम्हारे साथ बांट नहीं पाती है, क्यों? मुझे ऐसा नहीं लगता, वो अभी बच्चा है, उसके पास है ही क्या बांटने को? ललिता प्रश्नवाचक मुद्रा में बोली। अगर ऐसी बात है तो तुम गाढ़े प्रतिफल का इंतज़ार करो और फिर देखना। पेड़ हवा में खड़बड़ाया और अचानक मौन हो गया। सुनकर ललिता अवाक रह गई। चारों ओर सन्नाटे का तीक्ष्ण स्वर उसके कलेजे को बींधने लगा। उसने ऊपर की ओर देखा। जाफरानी आसमान पर सूरज पश्चिम की ओर रुख कर चुका था, पर सांझ होने में वक्त था। पर ललिता को रात की कालिमा आंखों में खौफ बनकर उतरती हुई प्रतीत हो रही थी। उसे कुछ भी समझ में नहीं आ रहा था। उसने आवाज़ देकर बच्चों को अपने पास बुला लिया। असमंजस की स्थिति में ललिता ने बालकनी से झुककर शहतूत के तने के सहारे जमीन पर देखना चाहा। ऊपर से नीचे तक शहतूत पूरा सूख चुका था।
ललिता को पेट ऐंठता सा महसूस हुआ। उसकी नज़रें लगातार कुछ सुंदर सा खोज लेना चाह रही थी ताकि क्षोभ का उद्वेग कुछ तो थमे। बहुत देर खोजने के बाद शहतूत की जड़ के पास उसे हरे पत्तेदार दो छोटे छोटे कल्ले लहलाकर ऊपर की ओर सिर उठाते हुए दिखे। ललिता की आंखें चमक गईं। पेड़ की उदारता देखिए, खुद का अस्तित्व समाप्त की ओर है, फिर भी धरती की सेवा में दो को छोड़े जा रहा है। एक मैं हूँ जो सिर्फ अपने बारे में सोचती हूँ, आज से इनकी देखभाल मैं करूँगी। आत्म जागृति में चेतन भाव स्वतः स्फुरित हो उठे और एक शीत लहर उसके शरीर को कपकपा गई। घूमकर ललिता ने बच्चों की ओर देखा। बिन्नो रजत की गोद में चार दांत खोले हंस रही थी। उसने झपट कर उसे गोद में लेकर गुड्डू और रजत को पेट के पास समेट लिया। अभी आप सुन रहे थे कल्पना मनोरमा जी की लिखी हुई कहानी एक नई शुरुआत। बेहद अर्थपूर्ण और सार्थक कहानी। अगर इस कहानी से हम सीखना समझना चाहें तो बहुत कुछ समझ सकते हैं, बहुत कुछ सीख सकते हैं। कल मिलेंगे फिर किसी बेहतरीन कहानी के साथ। आपका समय शुभ हो।